Welcome back to our channel King Pharmacy. आज हम बात करने वाले हैं advertisement number NPSC exam second 2023 से डेट इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे Pharmacist रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आया है। Pharmacist रिगार्डिंग जॉब नोटिफिकेशन को यहाँ पे इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को निकाला गया Nagaland Public Service Commission Kohima की तरफ से। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी नोटिफिकेशन वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों के साथ में शेयर कर दें कि आपकी हेल्प हो रही है, आपको पता चल रहा है वहाँ पे नोटिफिकेशन को निकाला गया है, आपकी वजह से उनकी हेल्प भी हो जाएगी। चलिए यहाँ पे नज़र डालिए तो यहाँ पे लिखा हुआ है, application are invited for filling up the following current vacancies under the government of Nagaland in the manner prescribed below. यहाँ पे जो है नागालैंड गवर्नमेंट ने यहाँ पे कुछ वैकेंसीज़ को निकाला है, जो कि यहाँ पे आपकी Pharmacist की होने वाली है। Pharmacist के साथ में आपकी जो एक रिक्रूटमेंट यहाँ पे Drug Inspector का भी निकाला गया है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेश वैकेंसीज़ में। ठीक है, इस पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वेबसाइट का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। यहाँ पे एक पोस्ट आपकी निकाली गई है Drug Inspector की, जो कि आपकी क्लास सेकंड की होगी, under health and family welfare department में आपकी पोस्ट को निकाला गया है। ऊपर बढ़ते हैं, आइटम नंबर सेकंड में पढ़ते हैं क्या बताया हुआ है। यहाँ पे 49 आपकी पोस्ट को निकाला गया है, जो कि आपकी Pharmacist ग्रेड सेकंड की होगी health and family welfare department में। यहाँ पर नज़र डालिए तो आप देख पा रहे होंगे दो पोस्ट आपकी रिजर्व यहाँ पे की गई है पी डब्ल्यू डीज़ के लिए, और 31 पोस्ट वहाँ के नागरिकों के लिए रिजर्व कर दी गई है जो कि नागालैंड के होंगे। ठीक है, ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपका बताया हुआ है one post of pharmacist grade second under directorate of prison reserve for indigenous inhabitant of Nagaland. यहाँ पे एक पोस्ट को निकाला गया है आपकी डायरेक्टरेट ऑफ प्रिजन में निकाला गया है, यानी कि वहाँ की जेल में निकाला गया है, जो कि वहाँ के नागरिक के लिए ये पोस्ट रिजर्व होगी। ठीक है, यहाँ पे हम ऊपर बढ़ते हैं तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानते हैं। आइटम नंबर सिक्स में जाएंगे तो आपकी Drug Inspector के लिए यहाँ पे बी फार्मा मांगा गया है, और बाकी की जो पोस्ट Pharmacist की निकाली गई थी आइटम नंबर सेवन में ए और बी में, उसके लिए आपसे डिग्री डिप्लोमा मांगा गया है। ठीक है, यानी कि आपके पास में बी फार्मा होना चाहिए और आपके पास में डी फार्मा होना चाहिए from a recognise university and registered in the state pharmacy council. यानी कि आप जब भी एलिजिबल होंगे जब आपका नागालैंड की स्टेट फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है, स्केल ऑफ पे की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे छः नंबर पे Drug Inspector की पोस्ट निकाली गई थी, लेवल यहाँ पे बारह यहाँ रखा गया है। नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ तक आपकी रिम्यूनरेशन पर मंथ की होगी। और बाकी की जो सेवेंथ आइटम में ए और बी और एट्थ में जो वैकेंसियाँ निकाली गई हैं।
उसकी पाँच हज़ार तीन सौ से बीस हज़ार दो सौ तक आपकी जो है रिमनरेशन को रखा गया है, ठीक है। ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपका दिया हुआ है elective subject to be opted, यानी कि आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है सिक्स सेवन एट और बी, यानी कि Drug Inspector और बाकी की जो डी फार्मा बी फार्मा की पोस्ट निकाली गई हैं, आपसे फार्मास्यूटिकल साइंस यहाँ पे मांगा गया है। बात करें मिनिमम और मैक्सिमम एज की, कि आपकी उम्र होगी तो इक्कीस साल यहाँ पे आपकी उम्र होनी चाहिए, इक्कीस साल से ज़्यादा और तीस साल से कम होनी चाहिए यहाँ पे आपकी उम्र। पाँच साल का आपको जो है यहाँ पे candidate belonging to S C S T, ठीक है, उसको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ऊपर बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है eighty percent of vacancies are reserved for the candidate belonging to any Naga tribe B Kuki Kachari Garo and Mikir provided such person are indigenous inhabitant of the state Nagaland, ठीक है। यहाँ पे इन वैकेंसीज में अस्सी प्रतिशत जो वैकेंसी है वो रिजर्व कर दी गई है यहाँ पे, ठीक है। जो आपकी नागा ट्राइब्स हैं, ठीक है, कुकी के लिए, कचारी के लिए, गारो, मिकिर, इन जैसे जो वहाँ के निवासी या मूल निवासी हैं स्टेट के, उनके लिए, ठीक है। ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है टर्म एंड कंडीशन में candidate must produce attested self attested photocopies of the following document material to the commission as and when called for. यहाँ पे ये बताया गया जब आपको बुलाया जाएगा तो आपके पास में सारी फोटोकॉपीज़ आपके डॉक्यूमेंट की होनी चाहिए, ठीक है, जो कि आपके यहाँ बताया गया है H S L C matriculation equivalent admit card for proof of date of birth, no other certificate will be accepted for age of proof. यहाँ पे ये बताया मैट्रिकुलेशन की आपके पास में एडमिट कार्ड होना चाहिए, ठीक है, और आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए एज प्रूफ के लिए, और कोई सर्टिफिकेट आपका नहीं मांगा गया है। बी में बताया नेक्स्ट पॉइंट में indigenous inhabitant certificate, scheduled tribe certificate, backward tribe certificate as relevant and applicable. जो भी आपका सर्टिफिकेट्स हैं, अगर आप किसी ट्राइब से बिलोंग करते हैं, बैकवर्ड ट्राइब से बिलोंग करते हैं, तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट यहाँ पे होना चाहिए। सी में बताया हुआ है for person with benchmark disability, तो यहाँ पे ये बताया अगर आप के अंदर किसी प्रकार की डिसेबिलिटी है तो उसका आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। डी में बताया हुआ है proof of educational qualification marksheet. यहाँ पे ये बताया कि आपके पास इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी बोर्ड के सारे सर्टिफिकेट होने चाहिए, ठीक है। आपकी एजुकेशन आपने कितनी प्राप्त की है, डिप्लोमा है, डिग्री है, सारे आपके पास मार्कशीट होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो है एफ में बताया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट में हमारे कि registration in Nagaland State Pharmacy Council N S P C and Nagaland Nursing Council N N C Pharmacist and nursing candidate respectively. यहाँ पे ये बताया कि रजिस्ट्रेशन होना चाहिए नागालैंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल में जब भी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है आपका ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ठीक है। जितने भी डॉक्यूमेंट होने चाहिए आपके पास ओरिजिनल होने चाहिए इंटरव्यू के समय में, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे इस वैकेंसी के लिए, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पे पोर्टल दे दिया गया है, online application can be submitted through NPSC portal, या फिर आप N P S C Nagaland dot gov dot in website पे भी जा सकते हैं, ठीक है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। लास्ट डेट आपकी होने वाली है अप्रैल 2023 है, यानी कि 30 अप्रैल के बाद आप इस वैकेंसी को लिए सबमिट नहीं कर पाएंगे, इस वैकेंसी की डेडलाइन शुरू हो जाएगी, ठीक है। ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे दिया हुआ है आपका ओ टी आई, यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही आप कर पाएंगे, एक बार में ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। Will be free of cost, candidate have to pay examination fee of rupees three hundred, convenience fee of rupees twenty five. यहाँ पे ये बताया कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपका फ्री है। यहाँ पे एग्ज़ाम फ़ीस आपसे तीन सौ रुपये मांगी गई है और आपसे जो कन्वीनियंस फ़ी है वो पच्चीस रुपये यहाँ पे आपसे मांगी गई है, ठीक है। यहाँ पे जो ऑनलाइन एप्लीकेशन और इस पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ जाके आप एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे बता दीजिएगा, मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा।